तो कैसे हो दोस्तों, सब कुछ बढ़िया चल रहा है ना? मेरे पास है दो कमाल की डिवाइस, एक जो है Vivo V25 Pro और दूसरा जो स्मार्टफोन है Oppo Reno 8। ये दोनों स्मार्टफोन का कैमरा लेकर बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है, कौन सा स्मार्टफोन अच्छा फोटो खींचता है और कौन सा स्मार्टफोन अच्छा वीडियो रिकॉर्ड करता है। चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो शुरुआत करते हैं Vivo V25 Pro से। ये जो स्मार्टफोन आ रहा है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ प्राइमरी जो सेंसर रखा है जो है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ अल्ट्रा वाइड सेंसर रहने वाला है 8 मेगापिक्सल और यहाँ पर 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। और Oppo Reno 8 ये जो स्मार्टफोन आ रहा है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ प्राइमरी जो सेंसर रखा है 50 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड के लिए और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। पहला मैं बात करूंगा दोनों स्मार्टफोन के वीडियो फीचर्स से। तो Vivo V25 Pro से आप 4K में 60 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे और Oppo Reno 8 से आप 4K में 30 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। दोनों स्मार्टफोन की बैक कैमरा से मैंने वीडियो को रिकॉर्ड किया, यहाँ पर आप देख लीजिए कौन सा स्मार्टफोन में अच्छा क्वालिटी आ रहा है।
ये है दोनों स्मार्टफोन की बैक कैमरा वीडियो सैंपल। तो आप यहाँ पर देख सकते हो स्काई का कलर यहाँ पर वीवो के अंदर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा, बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है। लेकिन भाई लोग यहाँ पर नेचुरल कलर की तरफ देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो वीवो के अंदर आपको थोड़ा ज़्यादा येलो कलर का टोन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर ओप्पो के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो एक्यूरेट जो नेचुरल कलर है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर मैं बात करूँ स्टेबलाइजेशन के बारे में, दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको लाजवाब देखने को मिल जाएगा, स्टेबलाइजेशन लेकर कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर कलर में आपको थोड़ी सी फ़र्क देखने को मिल जाएगा। ऑटो फोकस की तरफ देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओप्पो के अंदर ऑटो फोकस बढ़िया है, वीवो के अंदर ऑटो फोकस बढ़िया है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैं बात करूँ डायनामिक रेंज के बारे में तो यहाँ पर मैं फोकस करता हूँ, आप यहाँ पर देख लीजिए डायनामिक रेंज दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगा। और ऑडियो में कौन सा स्मार्टफोन का क्वालिटी ज़बरदस्त है तो आपको पता चल गया है।
इसके बाद कुछ फोटो सैंपल आप लोगों के साथ Share कर रहा हूं, आप देखकर अंदाजा लगा सकते हो कौन सा स्मार्टफोन में अच्छा क्वालिटी आ रहा है। अगर नेचुरल फोटो की तरफ देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेजर डिफरेंस दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। जैसे बात किया जाए कलर में तो आप यहाँ पर देख सकते हो ओप्पो के अंदर जो कलर देखने को मिलेगा वो नेचुरल कलर रहने वाला है और उस कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज भी करता है। वीवो के अंदर आपको थोड़ा सा वार्म कलर का टोन देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं स्काई फोटो के बारे में तो यहाँ पर वीवो जो है विनर रहता है, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर स्काई का फोटो का जो कलर है वो अच्छा दिखाई दे रहा है। नेचुरल फोटो में अच्छा डिटेलिंग दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो ओप्पो के स्मार्टफोन में जो डिटेलिंग है वो बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। लेकिन भाई लोग यहाँ पर ह्यूमन फोटो की तरफ देखा जाए यहाँ पर स्किन टोन को अच्छी तरीके से मैनेज करता है वीवो के स्मार्टफोन में और यहाँ पर डिटेलिंग ओप्पो से कई गुना बेहतरीन रहने वाला है। और डायनामिक रेंज की तरफ देखा जाए दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। पोर्ट्रेट फोटो की तरफ देखा जाए आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों स्मार्टफोन बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको मस्त देखने को मिल जाएगा। कलर में यहाँ पर आपको थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल जाएगा, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। ऐसे भी मैं कहने वाला हूँ दोनों स्मार्टफोन में जो पोर्ट्रेट मोड में बैकग्राउंड को ब्लर करता है भाई वो लाजवाब रहने वाला है। अगर मैं बात करूं अल्ट्रा वाइड के बारे में तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर 8 मेगापिक्सल रहने वाला है जो अल्ट्रा वाइड के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओप्पो जो है अच्छा फोटो खींचता है, यहाँ पर जो क्लियरिटी दिखाई देता है वो अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर डार्क कलर जो है नहीं दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख सकते हो स्काई का कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करता है अल्ट्रा वाइड मोड में। आप यहाँ पर देख लीजिए ओप्पो के स्मार्टफोन। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो क्वालिटी दिखाई दे रहा है वीवो से कई गुना बेहतरीन रहने वाला है। मुझे लग रहा है बैक कैमरा में विनर रहने वाला है भाई ओप्पो के स्मार्टफोन। यहाँ पर जो क्वालिटी आ रहा है वीवो से थोड़ी सी बेटर रहने वाला है। हाँ, अगर आपको नेचुरल कलर पसंद नहीं है, कलर में थोड़ा सा वार्म कलर का टोन चाहिए तो आप वीवो की तरफ देख सकते हो। ऐसे भी बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा के बारे में। दोनों स्मार्टफोन आ रहा है 32 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। दोनों स्मार्टफोन के वीडियो फीचर्स के बारे में बात किया है तो अब वीवो से फुल एचडी में 60 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे और ओप्पो से आप फुल एचडी में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों स्मार्टफोन में जो डिटेलिंग दिखाई दे रहा है यहाँ पर थोड़ी सी आपको फर्क देखने को मिल जाएगा। वीवो के अंदर जो डिटेलिंग दिखाई दे रहा है वो एक्यूरेट रहने वाला है, क्योंकि ह्यूमन का जो स्किन टोन का कलर है वो आपको एक्यूरेट देखने को मिल जाएगा। और ओप्पो के अंदर आपको थोड़ा सा यहाँ पर आपको कलर बूस्ट देखने को मिल जाएगा और ब्यूटी मोड थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिल जाएगा। लेकिन भाई लोग आप यहाँ पर देख सकते हो स्टेबिलाईजेशन में यहाँ पर विनर रहने वाला है ओप्पो के स्मार्टफोन। यहाँ पर आपको स्लाइटली बेटर देखने को मिल जाएगा वीवो से। अगर डायनामिक रेंज की तरफ देखा जाए ओप्पो के अंदर आपको थोड़ा अच्छा देखने को मिल जाएगा वीडियो में। तो इसके बाद कुछ पिक्चर सैंपल आप लोगों के साथ Share कर रहा हूँ, आप देखकर अंदाजा लगा सकते हो कौन सा स्मार्टफोन का जो सेल्फी कैमरा अच्छा रहने वाला है फॉर फोटो के लिए। फिर से आपको कलर में यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं स्किन टोन की कलर के बारे में तो यहाँ पर वीवो के अंदर आपको एक्यूरेट कलर दिखाई देगा। मेरे फेस में जो छोटी छोटे पिंपल्स हैं यहाँ पर डिटेल में दिखाई दे रहा है, लेकिन ओप्पो के स्मार्टफोन में आप यहाँ पर देख सकते हो स्किन टोन का जो कलर है उसको व्हाइट कर दे रहा है और यहाँ पर ब्यूटी मोड जो है थोड़ा सा आपको ज्यादा देखने को मिल जाएगा। मेरे फेस में जो पिंपल्स है वो यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है। डायनामिक रेंज की तरफ देखा जाए दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्काई के कलर को दोनों स्मार्टफोन अलग अलग तरीके से प्रेजेंट कर रहा है। पोर्ट्रेट फोटो की तरफ देखा जाए दोनों स्मार्टफोन बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको मस्त देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर डिटेलिंग के बारे में बात किया है तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों स्मार्टफोन के अंदर लगभग सेम डिटेलिंग देखने को मिल जाएगा। स्किन टोन की कलर की तरफ देखा जाए सिंपल मोड की तरफ यहाँ पर भी आपको थोड़ी सी डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पोर्ट्रेट मोड में दोनों स्मार्टफोन बहुत ही अच्छी तरीके से डायनामिक रेंज को मैनेज कर लेता है। तो इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ, कौन सा स्मार्टफोन का कैमरा अच्छा रहने वाला है। देखो भाई मैं तो कहने वाला हूँ ओप्पो के अंदर जो कैमरा क्वालिटी देखने को मिलेगा वीवो से स्लाइटली बेटर रहने वाला है। हाँ, अगर आप ज्यादा वीडियो पर फोकस करते हो तो आपको वीवो की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर वीडियो के रिलेटेड ढेर सारे फीचर्स देखने को मिल जाएगा। जैसे कि स्मार्टफोन की बैक कैमरा से आप फोर के में सिक्सटी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे और सेल्फी कैमरा से फुल एचडी में सिक्सटी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। और स्मार्टफोन के अंदर एक डेडिकेटेड ऑप्शन मिलता है नाइट मोड के लिए। अगर आप लो लाइट में वीडियो को रिकॉर्ड करना चाहते हो तो वो जो मोड है आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहने वाला है। लेकिन भाई लोग नॉर्मल यूजर के लिए ओप्पो की स्मार्टफोन जो है बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर जो फोटो आता है वीवो से कई गुना बेहतरीन रहने वाला है। स्पेशली फॉर कलर की तरफ देखा जाए ओप्पो जो है विनर रहने वाला है। तो मुझे लग रहा है आपको ओप्पो के स्मार्टफोन को परचेस करना चाहिए। तो आपको क्या लग रहा है कौन सा स्मार्टफोन का कैमरा आपके हिसाब से बेस्ट हो रहा है, क्योंकि आपने फोटो देखा वीडियो देखा तो आपका क्या राय है आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो। आपका Comment में रीड करता हूं, मुझे भी पता चलेगा आपके हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट हो रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। ऐसे वीडियो अगर आप देखना चाहते हो नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करके रख दीजिए यार, फायदा आपका होने वाला है।